हेलो बच्चो, नमस्कार, कैसे हो सभी, I hope के अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, मैं मंदीप कोदारा, आपके अपने यूट्यूब चैनल 7G साइंस पर आप सभी का हरदीक स्वागत करता हूँ, अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब् सब्सक्राइब जरूर करें, और आज की इस क्लास में बच्चो, हम आज से सुरू कर रहे हैं, अपना एक वन सोट वीडियो, जो बच्चे 10th क्लास का एक्जाम दे रहे हैं, उन सभी के लिए, 10th क्लास का जो अपना, ये जो सेशन है, इस सेशन के लिए, पूरा complete section माप्रव के लिए ले के आऊंगा, पूरा one sort वीडियो, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, प्यारे बच्चो, अपना chemical reaction and equation वाला जो chapter है, ये complete chapter होगा इस वीडियो में, पूरा one sort वीडियो होगा, अब इसके अलावा अगर आप लोग को कोई दिक्कत आती है, किसी भ परकार का कोई doubt हो आपके मन में, तो प्यारे बच्चो, आप मेरे साथ वहाँ पर जुड़ सकते हैं, आपके मन में किसी भी परकार को ले करके, आपके classes को ले करके, कैसे exam attempt करें, क्या होगा, कब exam होगा, अगर किसी भी तरीके की कोई आपको tension लगरी exam में, तो तुम्हारा तुम्हारे साथ हमेशा खड़ा रहेगा, ठीक है, तो हमारी यह journey start करते हैं, are you ready guys, yes, go, तो पहला chapter हमारा, chapter number one है यह हमारा, chapter number आप लोगों ने thumbnail में देख लिया होगा, chapter first हमारा, chemical reaction and chemical equation, एक एक करके, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे, ठीक है, इन classes के notes के लिए आप म आपने इस chapters के notes भी आप मेरे से ले सकते हैं, इसके अलावा प्यारे बच्चों, आप मुझे Telegram Channel, मंदीप कोदारा सर के नाम से Telegram Channel है अपना, इस Telegram Channel को भी जोईन कर सकते हैं, आप वहां से भी अपने notes से ले सकते हैं, चले बच्चों, सुरू करते हैं, सबसे पहले, सबसे बहुत सारे क्या हो रहे हैं बच्चों, changes हो रहे हैं, हमारे आसपास बहुत सारे पीवर्तन हो रहे हैं, क्या हो रहा है, milk is left at room temperature during summers, क्या होता है, अगर आप बच्चों क्या कर दोगे, आप milk को, गर्मियों के दोरान, अभी गर्मियों का motion चल रहा है, अगर आप दूद को ब यह जो लोहा है, कोई भी लोहे का तवा है, ठीक है, कोई भी पैन है, नेल है, अगर आपको इसको humid, humid atmosphere में रखते हैं, तो क्या होता है, grabs get fermented, grabs जो होते हैं, अंगूर जो होते हैं, इनका fermentation होता है, food is cooked, भोजन का क्या होता है, cook होता है, भोजन आप लोग पकाते हैं, अगला है, food gets digested in our body, भोजन हमारी बोडी में पकता है, we respire, हम सांस लेते हैं, तो यह सारे के सारे क्या होती हैं, बच्चो हमारे surrounding के अंदर, हमारे आसपास बहुत सारी घटनाएं होती रहती हैं, continuously हमारे आसपास बहुत सारी चीजें चलती रहती हैं, बहुत सारी processes चलती रहती हैं है ना, अगर हम बात करें प्यारे बच्चो, इन processes की, ठीक है, हम बात करें इन processes की, तो इन processes को हम लोग कहते हैं बच्चो, chemical reaction क्या होती हैं, देखो इसी चीज़ को समझ रहे हैं लोग, देखे, इस चीज़ को समझने से पहले मैं आपको कुछ चीज समझाना चाहता हूँ, देखे हमारे आसपास ना हमारे आसपास बहुत सारे क्या होते हैं बच्चो चेंजीज हो रहे हैं हमारे आसपास क्या हो रहे हैं बहुत सारे चेंजीज हो रहे हैं बहुत सारे प्रिवर्तन हो रहे हैं हमारे आसपास आप लोग देखेंगे ना लाकों परकार के चेंजीज पकाया हो, पकाने के बाद क्या होगा, चेंज हो गया वो, है ना, आपको चीज जल रही है, बर्न हो रहा है किसी चेज का, बर्न होने के बाद क्या हो गया, चेंज हो गया, तो बच्चो, सीधी सी सिंपल सी भासा में बताना चाहूं आपको, तो हमारे आसपास, हमारे के चेंज होते हैं, एक होता है physical change, और बच्चो एक होता है chemical change, एक होता है physical change और दूसरा होता है chemical change, अब गुरुजी इसमें क्या फरक होता है, what is the physical and what is the chemical, बताओ ज़रा, comment करके बताना, 9th class में पढ़ा होगा आप लोगोंने, क्या उससे भी पहले पढ़ा होगा, कि हमारे surrounding मे बहुत सारे changes होते हैं उन changes में दो परकार के change होते हैं एक physical एक chemical physical change वो होते बच्चो जो reversible हो क्या हो reversible हो यानि जिनको हम वापस से original state में ला सकें जैसे की example बताओ साब example बताता हूं बच्चो मैं कहता हूं मैं कहता हूं अगर अपने पास water है क्या है बच्चो अपने पास water है अगर बच्चो यह water किस में convert हो गया यह ice में convert हो गया आपके पास पानी है पानी रे पानी तेरा रंग कैसा अगर ये पानी आइस में convert हो गया तो बिच्चो मुझे बताओ क्या आइस से आप वापिस पानी बना सकते हो क्या गुरुजी इसमें कोई इसी बड़ी बात है सर ये तो मुझ चुटकियों में बना देंगे तो बस जिसको हम reverse कर सकें जो process reversible हो इसको हम बोलते है physical change chemical change क्या होगा सर chemical change किसी भी चीज का बच्चो burn होना है कोई भी चीज burn हो रही है मैं आप से कहूँ आपके पास क्या है बच्चो कोई भी आपके पास कोई भी एक्स वाई चेड चीज है एक कागज है बच्चो कागज है आपके पास एक paper है है ना आपने क्या क्या बच्चो आपने उस paper को क्या कर दिया आपने उस paper को जला दिया burn हो गया आपने paper को क्या कर दिया burn कर दिया जला दिया अब burn करने के बाद क्या बनेगा बच्चो बर्न करने के बाद क्या बनेगा गुरू जो राख बनेगा है ना क्या मुझे बताओ वो जो एस बनेगा वो जो राख बनेगा इससे आप वापिस पेपर बना सकते हो क्या भाप इस पेपर बना सकते हो नो तो बच्चो ये क्या है ये कैमिकल चेंज है ये क्या है बच्चो और ऐसी प्रोसेस जिसमें कैमिकल चेंज होते है इस प्रोसेस को हम बोलते है कैमिकल रियक्शन तो समझ में आया आपको क्या होता है chemical reaction क्या बात है सर समझ में आ गया what is the chemical reaction तो chemical reaction होता बच्चो क्या होता है chemical reaction होता है सर जिसमें कोई chemical change हो रहा हो उस process को क्या बोलते है chemical reaction बोलते है very good, शाबास अब यहाँ पर देखो बच्चो यहां पर इन्हों ने आपने देखा होगा हमारी NCRT के अंदर आप अगर NCRT पड़े पूरा का पूरा चैप्टर जो रहेगा हमारा NCRT बेस रहेगा NCRT के अंदर आपने चीज देखी होगी साब देखो यह क्या एक बर्नर यह बर्नर है इस बर्नर में क्या कर रहा बच्चो यह क्या है यहां पर यहां पर एक सफीद रंग का क्या हो रहा है पाउडर जमा हो रहा है यहां पर क्या हो रहे है मैगनेशियम रबड होता है सफेद रंग किस में जमा हो रहा है यह पाउडर में जमा हो रहा है बच्चो किस में जमा हो रहा है यह क्या यह अपना कोई क्या लिख रख है इसने अच्छा ग्लास है ठीक है तो यह जो सफेद रंग का है न बच्चो यह क्या है, यह है magnesium oxide, क्या है बच्चो, magnesium oxide, MgO, क्या है, magnesium oxide, तो यह क्या क्या रहा है, you must have observed the magnesium ribbon, burns with dazzling white flame and change into a white powder, क्या क्या रहा है, हमने observe किया, जब यह reaction किया, तो हम लोगों ने observe किया, क्या observe किया, बच्चो, यह क्या रहा है, we observe that, किस में convert हो रहा है, magnesium ribbon, burns with dazzling white flame, it changes into a white powder, and this white powder is magnesium oxide, it is formed, due to the reaction between magnesium and oxygen, presents in the air, देखो, समझ में आई आपको बात यह क्या क्या रहा है, यह कह रहा है, यह क्या रहा है, यह जो यहाँ पर अपना magnesium ribbon था, क्या था, सर, यह हुआ कैसे, यह जो white powder बना यह कैसे, कैसे बना यह, समझाओ हमें, अभी समझाते हैं बच्चे, चिंता मत करो, ठीक है, यह कैसे हुआ, देखो, इसके बारे में मैं अभी समझाता हूँ आपको, वे how, कैसे हुआ बच्चो यह, यह क्या हुआ, हमारा जो magnesium ribbon था, magnesium ribbon ने क्या किया, oxygen के साथ, किस के साथ है, oxygen के साथ reaction किया, और इसने क्या बना दिया बच्चो, इसने बना दिया जो white color का जो powder होता है, इसका नाम क्या है Magnesium Oxide बना दिया बच्चो क्या बना दिया इसने Magnesium Oxide तो इसे हम लोग कहते है Chemical Reaction Magnesium Oxide अब हम आपको एक simple तरीके से समझाने की कोसिस करूँगा समझा ना बच्चो बिल्कुल आसान तरीके से क्या है समझो कि यह सर यह Magnesium था ठीक है सर Magnesium Ribbon था Magnesium Ribbon को हमने क्या कर दिया बच्चो जला दिया क्या कर दिया Burn कर दिया इसको हमने जला दिया और जलाने के लिए किसकी जरूरत होती है बताओ जरा जलाने के लिए किसकी जरूरत होती है क्या कह रहे हो Girlfriend की जरूरत होती है कि गल्फंड बना लो सर, एक अच्छी से सुन्दर सी गल्फंड बना लो, आसपास वाले लोग जल जाएंगे, अबे नहीं, जलाने के लिए किसकी जरूरत होती है बच्छो, जलाने के लिए जरूरत होती है गुरुजी, ऑक्सीजन की, किसकी जरूरत होती है, ऑक्सीजन की ज बनाती है Oxide, क्या बनाती है Oxide बनाती है, तो ये क्या बन गया, ये बन गया Magnesium Oxide, तो इसे हम लोग कहते है Chemical Reaction, समझ में आया, तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे, साब, जब कोई, दो या दो से ज़्यादा चीजें मिल करके, एक नई चीज बनाती है, तो उसे हम लोग कहते ह Chemical Reaction, क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, Chemical Reaction, समझ में आया, Chemical Reaction क्या होता है, जी ग्रू जी, क्या होता है, जब कोई दो चीजें आपस में मिल के, क्या बनाए, एक नई चीज बनाए, उसे बोलते है, Chemical Reaction, और भी बहुत सारी चीजें, बच्चों, मैंने कहा, आपके पास कार मतलब होता है oxygen के साथ reaction करना तो कोईला जब oxygen के साथ reaction करता है प्यारे बच्छो तो क्या बनता है बताओ क्या बनता है आप कहे दोगे गुरुजी carbon dioxide बनता है तो यह क्या है यह भी वही हो रहा है जब दो चीजें आपस में मिल रही है और एक नई चीज बना रही है मतलब दो आपस में मिल के और एक नई चीज बना रही है बच्छो इसे हम कहते है chemical reaction अब chemical reaction के अंदर कौन कौन सी चीजी होती है तो chemical reaction के अंदर पहली चीज तो होती है change in state क्या होती है एक तो पदार्थ कि किसमें change होता है बच्छो state में change होता है जैसे कि हम लोग यहाँ पर बात करें carbon क्या होता बच्चो solid state में होता है है ना और ये क्या होता है ये gasey state में होता है तो ये solid state है ये change हो गया किसमें carbon dioxide किसमें होती है gasey state में होती है तो एक तो इसके अंदर क्या change हो सकता है state में change हो सकता है जिस तरह बात करें बच्चो अपा गुरू जी बनाते है water, पानी, तो इसको भी आप लोग देखोगे न, क्या देखोगे सर, कि hydrogen क्या है बच्चो, gaseous stage में है, किस में है, gaseous stage में, oxygen क्या है, ये भी gaseous stage में है, और इन्होंने मिलके क्या बना दिया, पानी, ये किसमें बच्चो, ये liquid state में है, या कहा दो बच् हो हमारे, इस reaction के अंदर, ये जो था magnesium, ये किस में convert हो रहा था, ये white powder में convert हो रहा था, बोलो हाँ, किसी चीज को जलाते हो, तो चीज paper को जलाते हो, paper white color का होता है, जलाने के बाद राख black color की हो जाती है, है ना, दूसरा कह रहा है, evolution of a gas, gas का क्या होता है बच्चो, evolution होता है किसी भी reaction के दोरान कह रहा है, जरूर ही जलाने की ही बात करे, कोई और भी reaction हो सकते है, जलाना ही reaction ही होता, reaction का मतलब क्या होता है, chemical reaction का मतलब ये होता है, बच्चो, कि एक state से दूसरी state में बदलना, मतलब किसी भी चीज़ का एक चीज़ से दूसरी नई चीज़ बनना, है भी सबस्टांस का यूज करके कोई नया सबस्टांस बनाना ही मतलब होता है chemical reaction समझ मैं इस सिधी सिधी भासा में बात करें तो यह होता है दूसरा कहा रहा है change in temperature temperature में change होता है आपने देखा होगा कि चूना चूना देखा है आप लोगों ने चूना देखा है सर बिल्कुल quick climb चूने के अंदर जब पानी डालते हो तो अचानक से उसमें गर्मी पैदा होती है heat चूने के अंदर जब पानी डालते हो तो उसमें क्या होता है heat पैदा होती है भाप निकलती है जाम से तो उसका क्या होगा temperature बढ़ गया तो temperature में भी change होता है कई बार देखा होगा आप लोगों ने किसी की nitrogen के साथ reaction कराता है एकदम से ठंडा हो जाता है एकदम से धाम से ठंडा हो जाता है तो क्या हो रहा है तो जब भी reaction होती है तो reaction होने के दोरान प्यारे बच्चों इन सारी चीजों के अंदर क्या होता है चेंज होता है क्या होता है इन सारी चीजों में चेंज होता है चलो आगे बढ़ते हैं आगे हम लोगों ने बढ़ा कि what is the chemical equation next जो हमारा point बच्चों वो है हमारा कि what is the chemical equation chemical equation क्या है अभी तो हमने जो बात की बच्चो वो chemical reaction की की यह chemical reaction क्या होता है अब बात आती है what is the chemical equation chemical equation क्या होता है बच्चो तो देखो यह कहा रहा है chemical equation can be made more concise and useful if we use chemical formula instead of words a chemical equation represents a chemical reaction समझ में है या? कहा है रहा है सार? पढ़ दो बटे अराम से पढ़ना ध्यान से पढ़ना यह कहा रहा है chemical equation जो होता न बच्चो यह एक concise and useful method होता है किसी भी chemical formula को लिखने का अच्छा जी दूसरा कहा रहा है chemical equation represents a chemical reaction क्या कहा रहा है? देखो समझ में मैं कहा रहा हूँ जो भी अपन words में लिखते है थोड़ी तेर पहले जब हम words में लिख रहें थे हमने लिखा क्या लिखा हमने? हमने लिखा कि magnesium जो है यह magnesium oxygen के साथ reaction करता है यह magnesium जो है यह oxygen के साथ reaction करता है और कुछ बनाता है magnesium oxide अब यह कह रहा है इन words को हम लोग chemical formula में यानि सिधी सिधी बासा में बात करें बच्चो तो इन words को अगर हम लोग symbols में convert कर दें किस में convert कर दें प्यारे बच्चो इनके symbols में convert कर दें तो उस सीज को हम बोल देंगे क्या कि chemical equation होती है जैसे कि magnesium का symbol था mg mg में लिख दिया oxygen का symbol होता है O2 O2 में लिख दिया O2 क्यों कहां क्योंकि oxygen O2 की form में होती है तो इन दोनों ने मिलके क्या बना दिया magnesium oxide बना दिया क्या बना दिया magnesium oxide बना दिया mg O ये magnesium oxide का symbol होता है तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चो इसका मतलब तो ये हुआ ना इसका मतलब जो chemical equation है न यह बस chemical reaction को ही represent करता है यह बकाइदा लिखा भी हुआ है chemical equation represent से chemical reaction यह इसी को represent करता है बस इसकी क्या होती है बच्चो यह symbolic form होती है क्या होती है symbolic form होती है यानि के जब हम chemical reaction को symbols की form में लिखते हैं तो उसे हम कह देते हैं chemical equation समझ में आगई very good बच्चो जैसे कि हम यहाँ पर लिखें hydrogen वाला है इसको chemical equation लिखना हो तो कैसे लिखोगे hydrogen का गुरुजी ह आएगा है ना oxygen का क्या आएगा बच्चो O2 आएगा और पाने का क्या आएगा हटो आएगाow क्या आएगा остав तो यह क्या है यह chemical equation है वही carbon का है carbon का बच्चो C आएगा oxygen का क्या आएगाav CO2 आएगा और यह मिल के क्या बना देंगे बच्चो CO2 बना देंगे तो है तो यह chemical reaction ही लेकिन उसका क्या है बच्छो symbols की form में convert कर देना समझ गए very good आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं तो कहरा है right a chemical equation यह chemical equation को कैसे लिखते हैं वही जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कैसे सर हमने लिखना है जी carbon और oxygen मिलके carbon dioxide बनाते हैं तो दो सर इसमें कोई बड़े बात नहीं carbon plus oxygen मिलकर के क्या बनाते हैं बच्चो carbon dioxide बनाते हैं hydrogen और oxygen मिलके गुरुजी पानी बनाते हैं oxygen मिलके क्या बनाते बच्चो H2O प कुछ नहीं होता बच्चा जो भी अपने को कैमी reaction के अंदर जो words दी होते ना उन words का क्या लिखना होता है उन words के symbols लिखने होते हैं या उन words के क्या लिखने होते हैं formulas लिखने होते हैं बस simple है अब देखो पानी है पानी का क्या है अगर reaction लिखोगे तो पानी का होगे और पा is called Balanced Chemical Equation. यह क्या होती है साब? Balanced Chemical Equation. यह कह रहा है Law of Conservation of Mass. यह बड़ी खबसूरत सी जी जा बच्छो. Law of Conservation of Mass that you studied in class 9th. Mass can be neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. This is the total mass of element presents in the product of a chemical reaction has to be equal to the total mass of element presents in the reactant. यह क्या कह रहा है बच्छो. यह कह रहा है आप लोगों ने 9th class में एक चीज पड़ी है Law of Conservation of Mass. Law of Conservation of Mass क्या कहता है? Law of Conservation of Mass कहता है कि Mass is neither be created nor be destroyed. यानि Mass ना तो नया बनाया जा सकता और ना ही Mass को कभी खतम किया जा सकता है. यह हमेशा कंजव रहता है. इसका मतलब यह कह रहा है यह होता है कि कोई भी chemical reaction कोई भी जो chemical reaction होती है इन सभी chemical reaction के अंदर जितना Mass product का होता है उतना ही Mass किसका होना चाहिए बच्चो reactants का होना चाहिए. अब यह reactants और product क्या होते है प्यारे बच्चो देखो. reactants वो होते है, reactants किसे कहते है? तो reactants वो होते है बच्चो जो reaction के अंदर participate करते है. reactants किसे कहते है? भीया जो reaction के अंदर participate करते हैं है ना जो reaction के अंदर भाग लेते हैं है ना the substance which participate in chemical reaction और क्या बच्चो product क्या होता है product, product वो चीज होती है सर जो किसी chemical reaction के during जो एक new substance बनता है किसी भी chemical reaction के during जो new substance बनता है, this new substance is called product तो उस नए substance को क्या कहते है प्यारे बच्चो product कहते है जैसे कि ये reaction आपको दिख रहा है ना, zinc और H2SO4 इसको बोलते हैं बच्चो sulfuric acid इसको बोलते हैं zinc, जब zinc और sulfuric acid एक reaction करते हैं तो ये क्या बना देते हैं ये zinc sulfate और अपना क्या बना देते हैं hydrogen gas अलग हो जाती है तो बच्चो ये जो reaction है इसमें जो left hand side में जो भी चीज़े हैं है ना, वो सारी चीज़े क्या कहलाएगी reactant कहलाएगी क्या कहलाएगी प्यारे बच्चो reactant कहलाएगी, यानि कि ये reaction क्या कर रही है, participate कर रही है और जो बच्चो इधर बन रही है जो इस line से इस line से दूसरी तरफ यानि कि जो right hand side में जो भी चीज़ लिखी मिलेगी बच्चो ये चीज़ अपनी क्या कहलाएगी प्यारे बच्चो ये अपना product कहलाएगी क्या कहलाएगी अपना product कहलाएगी इसका मतलब ये कह रहा है कि जितना मास यहां पर होना चाहिए न उतना ही मास यहां पर होना चाहिए तो फिर ये equation क्या करेगी तो फिर ये equation law of conservation of mass को follow करेगी चलो इसके लिए अपने को क्या करना है ये कह रहा है the number of atoms of each elements remain the same before and after the chemical reaction ये कह रहा है हम क्या कर सकते हैं? तो यह कहता है कि हम यह कर सकते हैं, बच्चो, कि हम लोग, हम लोग कोई भी reaction जब होती है. तो reaction से पहले जितने number of items होते हैं, अगर reaction के बाद भी उतने ही number of items रहे जाएं अपने पास, तो बच्चो, वो क्या हो जाएगा? दोनों तरफ mass बराबर हो जाएगा? नहीं समझ में आया? चलो, मैं बताता हूँ. क्या बताता हूँ? इसमें देखो बच्चो, Zinc Sulfuric Acid, Sulfuric Acid होता है H2SO4, यह कह रहा है कि अगर किसी equation को, आपको, किसी equation को आपको balance करना है, balance करने का मतलब होता है बच्चो, कि भाई साब, यह reaction, वो reaction होती है, जो, sorry, जो क्या करती है? law of conservation of mass को क्या करती है? follow करती है, यानि कि जो भी reactant है, जो भी यहाँ पर इतने सारे reactant है, इनका जो mass है, वो बराबर होना चाहिए, इस mass के, इनके जो mass है, इसके बराबर. तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका क्या होता है, इसके लिए सबसे अच्छा तरीका होता है, प्यारे बच्चो, कि हम लोग यहाँ पर और यहाँ पर, अगर number of atoms को बराबर कर देंगे, इसको बराबर कर देंगे, number of atoms को बराबर कर देंगे, तो प्यारे बच्चो, क्या आपने पास अगर दोनों तरफ number of atoms क्या आजाएंगे equal हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा अपने पास अपने पास सर फिर mass तो खुद बखुद equal हो जाएगा ना जैसे की मैं कहूं गुरुजी मेरे यहां पर ना 2 hydrogen है कितने hydrogen है 2 hydrogen है मैंने कहा reaction के बाद वहां दूसरी तरफ भी कितने 2 hydrogen है अब बच्चों एक बात बताओ यार एक hydrogen का mass होता है एक 2 hydrogen का mass कितना हो जाएगा दो तो इधर मेरा hydrogen का mass मिलागे कितना बन रहा है 2 बन रहा है oxygen का अगर mass की बात करें तो oxygen का mass कितना होता बैच्चो 16 होता है दो का क्या हो जाएगा 32 हो जाएगा और इधर एक oxygen है तो 16 हो जाएगा ये देखो बराबर नहीं हुआ ना क्यों नहीं हुआ क्योंकि number of items दोनों तरफ बराबर नहीं थे इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा इसको 2 से गुणा कर दो तो अब यहाँ पर कितना होगा एक और 16 होगा 16 है 16 प्लस 16 कितना होगा प्यारे बच्चो 32 और 32 और 32 क्या होगे बराबर कहने का मतलब यह है कि अगर आपको किसी भी equation को balance करना आ जाए पेपर में या balance करना हो तो आपको क्या करना है आपको बच्चे both side किसी भी equation के दोनों तरफ आपको number of atoms यानि के परमाणों के संख्या को क्या कर देना है पराबर कर देना है देखो इस equation में देख लेते हैं सर आप, है ना, देखो इसके अंदर इधर देख लेते हैं, ऐसे लिखते हैं, देखो equation को balance कैसे करते हैं, तरीका बताता हूँ आपको क्या लिखना है, सबसे पहले elements लिख लेना है, कौन-कौन से use हो रहे हैं में तो कौन कौन से बच्चो जिंक है हमने जिंक लिख लिया हाइडरोजन है हमने हाइडरोजन लिख लिया सलफर है हमने सलफर लिख लिया ओक्सिजन है ओक्सिजन लिख दिया ठीक बात उसके बाद क्या करना है उसके बाद हमने को देख क्या लिखना है बच्चो हमने लिख लिख दिया कि number of atoms in left hand side left hand side में जितने atoms के number थे ना वो लिख दिये यानि जिंक की बात करें तो left hand side में कितना जिंक था बच्चो एक था तो हमने एक लिख दिया hydrogen की बात करें तो 2 थे हमने 2 लिख दिये sulfur की बात करें 1 था हमने 1 लिख दिया अक्सिजन की बात करें चार थे हमने चार लिख दिये अब दूसरी तरफ भी क्या करना है इनी के नमबर जिंक की बात करें कितना है एक है लिख दिया हाइड्रोजन की बात करें कितने हैं दो है लिख दिये उसके बाद sulfur की बात करें कितने हैं? एक है, लिख दिया उसके बाद oxygen की बात करें कितने हैं? चार है, लिख दिया क्या मुझे बताओ, यह बराबर नहीं है चार, एक, दो, एक दोनों तरफ बराबर है ना तो इसका मतलब यह equation कैसी है? यह balance chemical equation है समझ में आया ही बात, बोलो हाँ चार, पास आगे बच्चो, आगे आता types of chemical reaction इससे पहले बच्चो मैं आपसे एक चीज पूछना चाहता हूँ क्या? मैं आपको एक equation दे रहा हूँ आप मुझे comment box में या मेरे instagram पर उस password जरूर जरूर देजिएगा मैंने का बच्चो मेरे पास iron है लोहा है, अगर मैं इस लोहे को हवा में खुला चोड़ देता हूँ या फिर पानी के साथ, भाप में इसको खुला चोड़ देता हूँ, भाप क्या होता बच्चो H2 यह ना, अगर मैं इसको कुला चोड़ देता हूँ तो यह क्या बन जाता बच्छो यह बन जाता है F3O4 F3O4 पलस में क्या बन जाता है बच्छो पानी सोरी हाइडरोजन गैस रिलीज हो जाती है हाइडरोजन गैस क्या हो जाती है रिलीज हो जाती है ठीक यह जो लोहा होता है ये solid state में होता है ये जो पानी है ये बच्छो gaseous state में है भाप, वैपर है ये जो बनता है ये solid बनता है और ये जो बनती है बच्छो ये gas बनती है अब मुझे बताना कि ये balance है के नहीं है अगर balance नहीं है तो इसको कैसे balance करोगे इसको balance करके और मुझे बताना balance करने के लिए क्या करना है कुछ नहीं करना अपने को left hand side में ये left hand side अपनी तो left hand side में बच्चो जितने भी number of atoms है left hand side में जितने भी अपने क्या है बच्चो जितने भी अपने atoms है इन atoms को बराबर करना है right hand side में जितने भी क्या है बच्चो अपने पास? Atoms हैं. Right hand side में जितने भी Atoms है ना, इन Atoms को क्या करना है? बराबर करना है. तो बराबर करने के लिए क्या करेंगे? वही तरीका आपको अपनाना है, जो तरीका मैंने आपको बताया था. क्या करना है? देखो, इधर अपना क्या है? Ferrous, Fe. और क्या है बच्चो अपना? Hydrogen, Hydrogen. और क्या है बच्चो? Oxygen, Oxygen. नमबर लिख लो इनके, कितने है Ferrous? एक है, सर. कितने है Hydrogen? दो है, सर. कितने है Oxygen? एक है, सर. कर लिया? इधर देखो, कितने है Ferrous? 3 है सर, 3 है, लिख दो कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद hydrogen कितने है, 2 है सर, 2, oxygen कितने है, 4 है सर, 4, अब देखो बच्चा, आप तो सर गड़बड हो गया, क्या गड़बड हुआ, अब तो यह balance नहीं है ना, अब तो सर यह 1 है, उदर 3 है, यह 2 है, चलो यह तो balance है, यह बीच वाला balance है, लेकिन यह नीचे वाला भी नहीं है, उपर वाला भी नहीं है, तो इनको balance करना पड़ेगा, अब balance करने के लिए क्या करें सर, सोचो आप, यह 3 है, और इधर भी 3 बनाना है, तो इसको 3 से multiply कर दोगे, 3 से multiply कर दोगे, कितना बन जाएगा, 3, तो इसको भी बच्च से अगर multiply कर देता हूं, तो बराबर माहूल, और इधर जब 4 से multiply करोगो न, भाईया, यह चीज ध्यान से रखना है, कभी भी आपको यह नहीं करना, इस चार से multiply करे, oxygen का, यहां 4 लिख दो, नहीं, नहीं, ऐसा कतई नहीं करना, कहीं ऐसा करो कि आप लोग, भाई, चार multiply करते हैं, आगे करते हैं, चार से कर दिया, अरे भाई, यह तो गडबड हुआ, कैसे हुआ, चार से अगर हम यहां पे किया, तो हमको फिर चार से तो फिर इसको यह hydrogen को भी हो गया, तो अपने आप ही हो गया, भाई, चांस ही हो गया, तो इसको भी करना पड़ेगा, जब इ कितने हैं, आठ, उससे आगे कितने हैं बच्चो, चार, समझ में आगया, ऐसे करना है balance, कर दोगे ना, बोलो हाँ, यह गोट इट, आगे बढ़ते हैं, अब बच्चो यह तो बात है थी हमारी chemical reaction और chemical equation की, समझ में आया सभी को, बोलो हाँ, यह सर, बहुत अच्छे सांदार चबरदस, अब बच्चो बात करते हैं, आपके एक नए और बहत्रेंच concept की, जिसको हम कहते हैं, types of chemical reaction, किसर जो हमारे chemical reaction होते हैं, उनके types क्या क्या होते हैं, कितने type की chemical reaction होती है, तो बच्चो सबसे पहला जो reaction का type आ रहा है, हमारे सामने, वो आ रहा है, combination reaction, कौन सा reaction आ रहा होता है, एक बार इसकी definition पढ़ देते हैं, उसके बाद आप समझते हैं, इसको क्या होता है, ये कह रहा है, such a reaction in which a single product is formed from two or more than reactants is known as combination reaction, इसका मतलब क्या हुआ बच्चो, इसका मतलब ये हुआ, ये कह रहा है, कि जिस reaction में, एक single product is formed, दिख रहा है न आपको, single product is formed, ये एक single product बनता है, ठीक, ये देखो, reaction है, ये है चुना, बच्चो, quick lime, इसको बोलते हैं, चुना, calcium oxide इसका नाम होता है, ध्यान रखना, क्या नाम होता है, very good, ये चुना है, चुने को बच्चे जो पानी से मिलाते हैं, पानी से मिलाते हैं, ये पानी है बच्चो, L लिखा, इसका मत बच्चो, ये किसमें होता है, एक्वस सोलुशन में, जली है, घोल होता है, ये, विलियन, अब ये है combination, अब combination का मतलब समझे हो आप लोग, combination मतलब combine होना, यार, जुड़ना, जब दो चीजें आपस में जुड़ती हैं ना, तो combination होता है, समझे हो, combination का मतलब जानते हो, reaction को छोड़ो भाड में गया reaction, combination क्या होता है, तुने कभी किसी के साथ combination नहीं किया, अबे सर क्या है, बताएंगे नहीं, तो that is the combination बाबा, वही तो combination है, है ना, क्या है, that is the combination, तो combination में क्या होता है गुर जी, एक और दो आपस में जुड़ते हैं, और एक शू, नई चीज बना द जिया सर, है ना, अब ऐसा नहीं है, कि भाई साथ तुम कहो कि जी, मम्या मिले, पापा मिले, दोनों मिलके बच्चा बन गया, combination reaction है, अबे नहीं, वह combination reaction नहीं है, कभी सोचो जी ये भी तो combination reaction है सर, दो लोग जुड़े और एक नया बच्चा बन गया, अबे नहीं बाबा, नहीं, ये combination reaction नहीं है, है ना, ये हलक चीज़ है, पढ़ेंगे हम, इसको reproduction बोलते हैं बच्चो, है ना, क्या बात करते हो, चालो सर, उसके बाद, combination reaction में समझ में आया, और भी बहुत सारे है, और example बता हूँ आपको, बता दो सर जी, चालो बताई देते हैं, बच्चो पानी बनता है ना, पानी, पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, वो जो पानी बनता है, उसमें भी तो क्या हो रहा है, उसमें भी तो hydrogen और जो oxygen होता है बच्चो, उनके बीच में क्या होता है, combination ही होता है, और क्या बनता है, एक single product बनता है, ये तो ये कह रहा है, वह जब दो चीज़ मिलता है तो क्या बनाता है बच्छो कार्बन डाई एकसाइड बनाता है ये भी तो क्या है? ये भी एक combination reaction है सर जब दो भी चीजे मिल करके एक नई चीज बनाए ना दो या दो से ज़्यादा चीजे मिल के एक नया substance बनाए उसको बोलते है combination reaction समझ गए what is the combination reaction बोलो और मुझे ये बताओ क्या ये जो equation लिखा है मैंने ये balance है नहीं है तो इसको comment box में balance करके बताओ ठीक है चालो I think कि सारे बच्चे combination reaction समझ गए होंगे very good आगे बढ़ते है बच्चो आगे आता है exothermic reaction वाओ बहुत अच्छी reaction है is called exothermic reaction समझे आया ये कह रहा है कि ये वो reaction होती है जिसमे जिसमे जो product मनता है ना product के साथ साथ heat भी form होती है यानि heat निकलती है बच्चो गर्मी निकलती है जब गुरुजी दो चीज़ें आपस में जुड़ती है ना तो उसमें से heat निकलती है भाईसाब क्या बात करें सच में होता है जब दो चीज़ें आपस में मिलती है तो क्या होता है उनके बीच में heat निकलती है तो जिस reaction के अंदर अब वो कोई भी reaction हो जिस reaction के अंदर सीदी सीदी भासा में बात करें बच्चो तो A, C reaction, जिसके अंदर heat produce होती है, A, C reaction को बोलते हैं बच्चो, exothermic reaction, बोलो हाँ, क्या होता है, heat produce होती है, उसे बोलते हैं exothermic reaction, वाज़ वाज़ वाज़, वही बात करते हैं, इदर देखो, बहुत सारी चीजे हैं, चालो बच्चो, देखो, यह देखो, यह कहा रहा है, Oxygen के साथ reaction करता है. Oxygen के साथ reaction करने का मतलब क्या होता है बच्चो किसी को जलाना या दर रखो वो बाते बताया था मैंने बिलकुल गुरुजी तो क्या बनता है? एक तो carbon dioxide गेस बनती है दूसरा क्या होता है बच्चो? पानी बनता है और तीसरी क्या produce होती है इसमें से? heat produce होती है होता है के नहीं होता जब आप किसी चीज को जलाओगे तो उसमें से गर में निकलेगी के नहीं निकलेगी बिल्कुल तो यह कैसी reaction है वैच्छो यह exothermic reaction है और देखो यह कहा रहा है solid state में जब carbon होता है यह oxygen के साथ reaction करता है थोड़ी देर पहले बताया था ना मैंने आपको कि जब कोईला जलता है बर्न होता है तो वो oxygen के साथ reaction करता है और oxygen के साथ reaction करके क्या बनाता है बच्चो carbon dioxide बनाता है और जब कोईला जलेगा और तो बच्चो जब कोई चीज जलेगी तो उसमें से heat तो उत्पन होगी होगी उश्मा तो उत्पन होगी होगी तो ये भी क्या है heat produce कर रही है इसका मतलब ये भी क्या है बच्चो exothermic reaction है उसके बाद ये कह रहा है जब hydrogen oxygen के साथ reaction करता है यानि जब hydrogen oxygen के साथ जब hydrogen जलता है तो भी क्या बनता है बच्चो पानी बनता है और heat producer होती है ठीक बात तो ऐसी reaction जिसमें heat produce होती है सीधी सीधी भासा में हम बात करें तो the reaction in which heat is produced is called exothermic reaction अभी थोड़ी देर पहले हमने बात किती चुने वाली तो चुने में भी तो क्या होता है चुने में जब आप पानी डालते हो तो उसमें भी तो क्या होती है heat पैदा होती है तो ये भी कैसी reaction है ये भी exothermic reaction है अब कई बच्चों के मन में आ रहा होगा सर गुरु जी ने तो हमें इसको chemical reaction बताया था और अब कह रहे हैं exothermic है तो बेटा एक reaction एक से ज़्यादा type की भी हो सकती है शाबास बहुत अच्छे चालो सर तो exothermic का पता चला आपको कि what is the exothermic reaction क्या होती है बच्चों exothermic जिसमें से heat produced होती है the reaction in which heat is produced चले बच्चा लोग चलो आगे आता है decomposition reaction ये क्या होता है decomposition reaction what is the decompose decompose होने का मतलब क्या होता है आप लोगों ने छोटी क्लासों के environment में पढ़ा होगा decomposure क्या पढ़ा है decomposure decomposure क्या होते है decomposure वो होते है जो चीजों को decompose कर देते हैं Yes decomposer वो होते है बच्चो जो चीजों को खाखा के खाखा के उसको तोड़ देते हैं छोटे छोटे टुकडों में तोड़ के हमारे nature में मिला देते हैं That is called decomposure क्या बोलते है बच्चों उनको decomposure बोलते है कह दो कोई बी बाफिस बना देगा मतलब इसको नाइड्रोजन के तोड़ देगा इतर उदर अपने अलग-अलग बागों में तूट जयाएगी और अपने मि्टी मिल जाएगी और उसे हम लोग बच्चे है खात, उरवरक, फर्टिलाइजर बोलते हैं, ठीक है, चाह रहे हैं, ओके, बायो गैस बोलते हैं उसको, बायो, क्या बोलते हैं उसको, हाँ बायो मास, तो वो क्या है बच्चो, डिकम्पोजर होते हैं, अब वो करते क्या है, वो बच्चे चीजों को क्या करते हैं, तोडते है क्या करते हैं तोड़ते हैं जब किसी भी चीज का टूटना है ना टूटना टूटना क्या कहलाता है प्यारे बैच्चो किसी भी चीज का टूटना ब्रेकडाउन होना क्या कहलाता है डिकंपोजिशन कहलाता है समझ में आगी चालो इसकी डेफिनेशन पढ़ ले आज पढ़ यह लो बच्छो यह भी आई कह रहा है मैं कुछ अलग बता रहा हूं यह कह रहा है इन दिस रियक्षिन यू कन आप जाओ दाट ए सिंगल रियक्टेंट ब्रेक्डाउन तो ग्यूं सिंप्लर प्रोड़ेक्ट इस इस कॉल्ड इकम्पोजिशिशन रियक्षिन यह कह रहा है ए यह बच्छो फेरस सल्फेट है क्या है फेरस सल्फेट फेसो फोर बच्छो जब इसको गरम किया दाचा है यह देखो यहां पर हीट लिखा हुआ है यानि कि इसको हीट दी जाती है इसको गरम किया जाता है तो गरम करने के बाद बच्छो यह किसमें बदलता है यह फेरिक Oxide, Sulfur Dioxide और Sulfur Tri Oxide ये तीन पार्ट में क्या हो जाता है बच्छो तूट जाता है तूट के और ये बिखर जाता है इसको हम बोलते हैं Decomposition Reaction क्या बोलते हैं बच्छो इसको Decomposition Reaction और भी इसके Example है बच्छो Decomposition के बहुत सारे Example है देखो ये है Limestone Limestone आपने सुना होगा Marble इसे कहते है बच्छो Marble संगमरमर का जो पत्थर होता है सुनो न संगमरमर की मिनारें ये वही संगमरमर है या नहीं ताज महल जिससे बना होता है वो इसी से बना होता है Limestone इसको चूना पत्थर कहते हैं चूना पत्थर को जब गरम किया जाता है Limestone का formula क्या होता है वैसे इसका नाम होता है chemical name calcium carbonate co3 जिसके पिछे लगा होता है उसको carbonate बोलते हैं क्या बच्चो calcium carbonate जब calcium carbonate को गरम किया दाता है तो इससे क्या बनता है इससे बनता है quick lime यानि कि lime बनता है चूना बनता है calcium oxide CAO यह क्या होता है चूना होता है फलस में कौनशी gas released होती है carbon dioxide gas released होती है ठीक है? तtar इस में देखो क्या है इसमें limestone, चुने का जो पथर है इसको गरम किया, गरम करने से चुना अलग हो गया, carbon dioxide gas अलग हो गया, तो simple form में तूट गया चुने का पत्तर, तो ये क्या है breakdown, और भी example है यह देखो सर, Silver Cloride, AgCl, Silver Cloride, Ag होता है Silver Cl, मतलब कलोराइड, जब इसको सूरज की रोसनी में रखते हैं बच्चो, तो क्या होता है, Ag अलग हो जाता है, और कलोरीन गैस क्या हो जाती है, उसमें से रिमूव होके उठ जाती है, तो यानि जब कोई एक चीज तूट जाए, यह कह रहा है देखो, Lead Nitrate, Lead Nitrate क्या है, 2PBNO3 twice, यह होता है Lead Nitrate, जब इसको गरम करते हैं, तो यह किसमें बदल जाता है बच्चो, Lead Oxide में बदल जाता है, दूसरा यह बदल जाता है, Nitrogen Oxide के अंदर, और तीसरा बच्चो, Oxygen GANS यहां से क्या हो जाती है, रिलीज हो जाती है, इसके बाद, जो Silver Bromide होता है, जो Photography वेगरा में यूज किया जाता है बच्चो, Photography में यूज होता है Silver Bromide का, ज्यान रखना, किसमें यूज होता है बच्चो, Photography में, पेपर में पूछ लेगा एक नंबर में, कि Photography में कि इसका यूज होता है, तो Silver Bromide का यूज होता है Photography क अंदर तो silver bromide को जब sunlight में रखते हो तो silver बच्चों अलग हो जाते है bromine अलग हो जाता है gaseous form में अलग हो जाती है gas बनके उड़ जाती है अब एक चीज आप लोगों ने देखी कि इसमें ना हर एक में क्या करना पड़ता था यहाँ sunlight है मतलब heat दे रहे हैं गरम कर रहे हैं सूरज की रोसनी में दूप में भी बलती दूप में किसी को रखोगे तो क्या होगा गरम ही होगा ना heat दे रहे हैं अब इसको भी गरम कर रहे हैं मतलब इसको भी heat दे रहे हैं इससे पहले हम लोग दो और पढ़ के आए हैं, इसमें भी क्या हो रहा है, sunlight है, इसमें calcium carbonate जो है, इसको भी क्या कर रहे है, heat दे रहे है, इसी सिदम, इसका मतलब क्या सीद होता है, इसका मतलब यह होता है, कि इन सभी reaction में हम क्या दे रहे हैं बच्चो, heat दे रहे हैं, और वह देर पहले हम लोगों ने экzothermic reaction के बारे में बात की थी, अब ये line क्या कह रही है, ये line कह रही है the reaction in which energy is absorbed, जिसमें energy को absorbed किया जाता है प्यारे बच्छों, वो क्या होती है, वो endothermic reaction होती है, क्या होती है? endothermic reaction होती है समझ गए तो ये सारी की सारी reaction जो अभी पढ़ी हमने endothermic इससे पहले पढ़ा exothermic exothermic में heat exit होती है endothermic में अंदर आती है समझ में आगी यस आगे बढ़ते हैं ये है बच्चो displacement reaction आगे आएगा displacement reaction displacement का मतलब क्या होता है displacement एक चीज को displace कर दिया उसको हटा दिया उसके जगह पे फुद आ गया ये NCRT का मैं आपके सामने example देख रहा हूँ एक diagram है ये NCRT का हुब हुद diagram है आपने देखा होगा NCRT books के अंदर तो इसमें क्या कर रहे है बच्चो इसके अंदर क्या है ये जो अपने केले आ उन्होंने टेश्ट्यूब लिया बच्चो इस टेश्ट्यूब में एक धागे के साथ एक लोहे की किलो को बांद दिया गया ये लोहे की किल है धागे के साथ इस लोहे की किलो को बांद दिया गया और इस टेश्ट्यूब के अंदर कोपर सलफेट का सोलुशन डाला किसका सोलुशन डाला CUSO4 कोपर सलफेट का सोलुशन डाला अब बच्चो होगा क्या होगा क्या CUSO4 कोपर सलफेट का जब इन्होंने यहां पर सोलुशन डाला और इसके साथ यहां पर क्या था बच्चो iron भी था लोहा भी था अब होगा क्या लोहा जो होता है वो copper के comparison में ज्यादा reactive होता है तो लोहा क्या करेगा लोहा इस SO4 को यहां से उठा लेगा और अपने साथ जोड़ लेगा ferrous sulfate और यह copper बेचारा अलग हो जाएगा यह copper बेचारा क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा तो ऐसा ही होता है इसी को बोलते है displacement reaction यह देखो बच्चो क्या हो रहा है यह देखो यह iron की nail है ठीक है लोहा है और जब बाहर निकाला तो लोहे ने अपने साथ क्या जोड़ लिया बच्चो sulfate जोड़ लिया color में आपको difference आ रहा है ना बिल्कुल साब यह है copper sulfate क्या है बच्चो यह यह copper sulfate है जैसे यह आपने इसके अंदर कील डाली कील डालने के बाद आपने बापिस से निकाली इसमें से कील अब यह ऐसे रंग का बचिया यानि कि इसमें से sulfate जो था ना SO4 वो उड़ा लेगा कौन लोहा उड़ा लेगा iron छू कर गया उसको समझ मैं आई बात तो क्या हुआ गुरू जी एक लोहा था एक लोहे को reaction करवाया copper sulfate के साथ किसके साथ है इनायन क्या होता है जो electron लेते हैं metal non metal में आपने पढ़ा होगा बड़े तरीके से कभी भी पढ़ा है तो अब यह क्या करेगा जो लोहा है न बच्चो iron यह क्या है more reactive है copper के comparison में क्या है बच्चो यह copper के comparison में more reactive है अब more reactive है इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चो यह more reactive copper के comparison में क्या है यह more reactive ज्यादा reactive है इसलिए यह sulfate जो है ना sulfate sulfate का जो आयन होता SO4 यह sulfate इस copper को छोड़ देगा है बेच्चोड ना देखो भई कोई चीज किसी को छोड़ के दूसरे के पास जाती है तो क्यों जाती है ऐसी थोड़ी ने जाती है ऐसी थोड़ी ने जाती है reason होता है क्योंकि सामने वाला आप से ज्यादा reactive होता है इसलिए आपको छोड़ के सामने वाले के पास जाती है तो इसका मतलब यह हुआ कि भाया जो फैरे से लोहा है वो ज़्यादा रियक्टिव है कोपर से तो वो चीज कोपर को छोड़के लोहे के पास आ गई कौन सलफेट तो अब ये क्या हुआ इस्प्लीशमेंट हो गया ना सर किसका भाया कोपर को डिस्प्लीश कर दिया लोहे ने भाई साब देखो आप भी करते हूँ आप डेली लाइफ में डिस्प्लीशमेंट रियक्शन होती है आप कभी-कभी आप कभी-कभी किसी-किसी के साथ कमपाउंड में रह रहे हूँ आप कोई हाई रियक्टिव एलिमेंट तुम्हारे पास आए और वो तुम्हारे दूसरे एलिमेंट को उठा ले जाए उठा ले जाने का मतलब क्या है वो खुद तुम्हें छोड़के उसके पास चला जाए अब ऐसा कब हो सकता है ऐसा तब हो सकता है कि जब सामने आने वाली जो चीज है वो आप से ज़्यादा रियक्टिव हो ऐसा ही displacement reaction के अंदर होता है क्या होता है displacement reaction में displacement reaction के अंदर यही होता है बच्चो देखो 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 लिखा भी हुआ है बकायदा लिखो जो मैंने बनाया वहीं आपर बना हुआ है लिखा भी हुआ है इसमें ऐसा ही हुआ बच्चो यह लोहा है फेरेस है इसकी रियक्शन करवाई कोपर सल्फेट के साथ तो फेरेस सल्फेट बन गया यह सल्फेट फेरेस के साथ आ गया कोपर एकला सल्फेट बेवववा निकला सामने हाई रियक्टिव ऐलिमेंट दीखती भाग गया तो ऐसा कब होता है जब अइसमेंट बेन आको देखे खे लो और भी देख लो आप लोग यह जिंक की रियक्शन आपने कोपर सल्फेट के साथ करवाई तो सल्फेट इतना निकम्हा कोपर क तो फिर छोड़के sulphate, zinc के साथ भाग गया, zinc sulphate, आगे देखो, lead के साथ करवाई, labd के साथ copper chloride की करवाई, तो chloride भी, अब sulphate से करवा करवा के copper ठक गया था, फिर copper अपना एक और चीज ले के आया, अपनी दूसरी ले के आया, chlorine, अब chlorine ने भी ऐसा ही हाल हुआ भाईया, इसका म मतलब दादा, कमी तेरे में है बेटा, तू कम reactive है, इसलिए less reactive जो होते हैं, कमी इनमे है, तू ज़्यादा reactive बन, नहीं तो फिर sulphate layer से, chlorine layer चोड़ के तो जाएगी, हैगे ने भाई, यह है displacement reaction, आगे जी, आगे फिर एक और चीज होती है साथ, है ना, यह बढ़िया है, यह reaction म मेरे को सबसे बढ़िया लगती, है ना, इसमें कोई नो दिक्कत नहीं है, displacement reaction में तो देखो, कोपर सारा, बेचारा क्या होगा, प्रिशान, sulphate बेवफानिकली, chlorine बेवफानिकली, कोपर बेचारा, देखे या, देखो के माड़ी होई है ना, तो वो है अलग, यह बच्चो double displacement reaction, यह बढ़िया है, इसके अंदर double displacement हो रहा है, क्या हो रहा है, इसके अंदर double displacement होता है, यह देखो बच्चो, इसके अंदर दिख रहा है, आपको यह test tube, यह कह रहा है, test tube containing solution of sodium sulphate, इसके अंदर sodium sulphate मिलाया हुआ है, ठीक है, यह कह रहा है, test tube containing the solution of barium chloride, इसके अंदर क्या है, test tube के अंदर barium chloride मिलाय हुआ है दूसरे बात कह रहा है formation of barium sulfate and sodium chloride वहाँ क्या हुआ नहीं समझ में आया कोई बात नहीं score पढ़ो फिर मैं समझाता हूँ क्या हुआ आखिर कहानी में twist क्या आया यह कह रहा such reaction in which there is an exchange of iron यह बढ़िया भाई साब अब वहाँ पे था किसी के दूसरे के आयन को ले के आना होता था अपने साथ यह ले के आने की बात नहीं करते यह समझोते के साथ काम करने वाले आदमे यह exchange offer में believe रखते है कि भाई साब तू उसके साथ बहुत दिन रह लिया यह रह ली अब मेरे साथ रह ले मेरे वाला जो है वो उसके साथ रह लेगा बढ़िया माहूल भाई साब इनका क्या चला यह between the reaction is called double displacement reaction भाई साब दुनिया के अंदर क्या हो रहा है है ना देखो यह क्या हो रहा है यह sodium sulfate है भाई sodium sulfate NA2SO4 कि barium chloride के साथ जैसे ही मिला जैसे यह दो थे लोग मतलब एक, दो, तीन, चार यह चार लोग आपसे मिले तो इन्होंने बात की बेरियम ने का यार बेरियम को यह sodium यह जो sulfate था ना यह पसंद आ गया तो भाई साब हुआ क्या sulfate इस बेरियम के साथ चला गया चला गया फिर फिर sodium ने देखा यार तरे sulfate ले गया sodium ने का बेटा कोई बात नहीं कलोरीन तो उसकी भी है आने दो सोडीयम के साथ कलोरीन आ गया कलोराइड बढ़े गया ये डबल डिस्पलिश्मेंट होगा एक्षेंज कर लिया अपने आयन को वहाजिवा गजब माहा धन्य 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 ऐसा देगो ये होता है ये होती है रियक्शन कोई परवा नहीं वहाँ बेचारा कोपर के ला बेठा दारू पीरा ये इसको कोई दिक्कत नहीं सोडियम ने कहा सुल्फेट चली गई तरी फोन गए रहा सोडियम को हाँ आज के बाद मैंनी आओँगी अज्या सोडियम ने फोन रखा यार किस के साथ गई होगी दुबारा फोन क्या कहां जा रही है कहा कि बेरियम के साथ जा रही हूँ अच्छा बेरियम के साथ जा रही है हाँ बेरियम के साथ जा रही हूँ पिर ठीक है जादा सोडियम ने ध्राक से वापिस से फोन निकाला रखा और आप ये फोन क्या किसको गुमाया इदर उदर से यार कलोरिन का नंबर दो कौन से कलोरिन वो बेरियम वाली हाँ बेरियम वाली कलोरिन नंबर दो नंबर मिला कहीं से नंबर गुमाया हाँ कलोरिन मैं सोडियम अच्छा जी सोडियम बोली है क्या करें फिर क्या करें मतलब मतलब क्या तुम्हारा बेरियम मेरा वेरी सिल्फेट लेके भाग गया उसकी यह हिमत कब सी भागा थोड़े देर भागा तो ऐसा करो फिर तुम उससे तेज भागो तुम उससे तेज भागो और हम चलते हैं तो चल गए क्योंकि बातचीत तो पहले होती थी भाई साब तो सोडियम के साथ कौन चला गया क्लोरीन चला गया और भाई साब बेरियम के साथ क्या आगया तलफेट आगया माहोल चलता है भाई साब इसको बोलते हैं डबल डिस्प्लेश्मेंट रियक्शन क्या होता है डबल डिस्प्लेश्मेंट रेक्शन चालो बई आगे बढ़ते है वाँ आगे आगे आगा है बाई साब Oxidation and Reduction क्या होता है Oxidation and Reduction क्या होता है यह यह अलग ही चीज होती है साब इसको समझो, यह बड़ी ही खबसूरत सीज होती है क्या होती है, खबसूरत चीज होती है बहुत ही खबसूरत चीज होती है इसमें क्या हो रहा है? देखो, इस फोटो की समझाता हूं आपको यह क्या हो रहा देखो यह कहा रहा है, China disk containing copper powder इसके अंदर बच्छो copper powder डाला हुआ है अच्छा सब ये इसमें नीचे से ऐसे चू करके आग लगा दी इसमें ट्राइपोड स्टेंड अवे हिलमत ये ट्राइपोड स्टेंड है ये बर्नर है बर्नर तो इसमें इदर से आग को कम जादा तेज किया जाता है तो हुआ क्या अब किसी को जलाने का मतलब क्या होता है वो पहले ही बताया था मैंने किसी को जलाने का मतलब होता है girlfriend बनाना नहीं यार copper को जला रहे हैं मतलब जलाने का मतलब oxygen के साथ reaction करवाना यार reaction करवाना और reaction करवाओ गया oxygen के साथ तो क्या हो जाएगा बच्चो copper oxide बन जाएगा तो ये बन गया copper oxide बन गया तो बन गया फिर हम क्या करें अब हम क्या करें नहीं हम इसके अंदर हो गया oxidation ये क्या होगा हाँ तो सीधे सीधे सब्दों में मैं बताऊँ आपको कि किसी भी चीज के साथ oxygen का add होना oxygen का क्या होना बच्चो add होना क्या कहलाता है oxidation कहलाता है अगर किसी के साथ oxygen जूड गया अब इस copper के साथ क्या हुआ बच्चो देखो copper को जब जलाया गया तो copper का क्या होगा, यहाँ पर black black color का क्या हो जाता है, copper के उपर powder जमा हो जाता है, जिसको बोलते है copper oxide, क्या बोलते है बच्चो, copper oxide लिखा भी हुगा, the surface of copper powder becomes coated black copper oxide, यह देखो, in the surface of copper powder becomes coated with black copper oxide, why has the black substance form, क्यों हुआ यह black substance form, यह कह रहा है, this is because oxygen is added to copper, and copper oxide is form, समझे मेरी बात को, यह कह रहा है, इसलिए हुआ, कि copper, तामबा, copper के साथ oxygen add हो गई, और उसने copper oxide बना दिया, जो कि black color का होता है, तामबा का होता है, तामबे का तार को आप जला के देखना, काला हो जाएगा साब, देखना कभी जला के देखना, अब जलाने का मतलब oxygen क साथ reaction करवाना, है के नहीं, चालो सर, उसके बाद, उसके बाद सर, एक और reaction मैं आपको दिखा रहा हूँ, फिर समझाओंगा चीजों को, ना, फिर मैं इन चीजों का आराम से आपको समझाओंगा, क्या हो रहा बच्चों, यह देखो, copper oxide, जो copper oxide बना था ना, उसकी reaction कोपर बेचारा बड़ा सरीफ इनसान, यह copper फिर फस गया भी यहाँ पर, जैसे ही hydrogen यहाँ पर आया, तो hydrogen इससे ज्यादा reactive, तो यह oxygen जो था है, इसको छोड़ के निकल गई, किसके साथ, इसके साथ, hydrogen के साथ, copper बेचारा फिर अकेला रह गया, copper के साथ बड़े मारी होती है, अब यह reaction, अब यह आपर दो reaction हो रही है, ठीक, एक में क्या हो रहा है, धैनसे सुनना, बड़े, अभी confuse करते हैं इस reaction में, confuse करना की कोई बात नहीं, एक में क्या हो रहा है, copper के साथ oxygen जूड रही है, और copper oxide बन रहा है, दूसरी में क्या हो रहा बच्छो, copper oxide में से oxygen हट रही ह और hydrogen के साथ जूड रही है अपना आराम से, तो इसमें copper अपना अलग हो गया, दिक्कत क्या होई, दिक्कत कुछ नहीं होई बच्छो, ऐसी reaction, जिसके अंदर oxygen add होता है, उसे हम बोलते हैं, oxidation reaction, बस, यही चीज़ है, ऐसी reaction, जिसमें oxygen gas क्या होती है, बच्छो, add होती है, oxygen gas add ह जूडती है, तो उसको हम बोलते हैं क्या, oxidation reaction, क्या बोलते हैं बच्छो, उसे, oxidation reaction बोलते हैं, जिसमें oxygen gas क्या होती है, add होती है, उसे क्या बोलते हैं, oxidation बोलते हैं, और बच्छो, जिसमें oxygen gas remove होती है, जिसमें oxygen gas remove होती है, और उसे क्या बोलते हैं, remove, ठीक हैं, remove होते हैं, क्या बोलते हैं? Reduction. समझ में आई बात. आ गई सर. तो इसका मतलब ये reaction क्या हुरी है? Reduction हो रहा है इसके अंदर. क्या हो रहा है? बई copper oxide का क्या हो रहा है? अब copper oxide का तो reduction ही हो रहा है ने उसमेंसे oxygen हट गई? समझ रहे हैं मेरी बात को? समझ रहे हो? अब जब copper oxide ने hydrogen के साथ reaction किया तो copper अलग हो गया बच्चो और पानी अलग हो गया अब इसके अंदर क्या हुआ इसके अंदर ये हुआ कि copper oxide copper oxide में क्या था copper और oxygen था अब copper oxide में से सिरफ और सिरफ क्या बचा है copper बचा है इसका मतलब copper oxide में से क्या हो गया oxygen gas क्या हो गई remove हो गई oxygen gas क्या हो गई बच्चो remove हो गई remove होने का मतलब है oxygen gas यहां से अपना निकल गई है ना भाग गई यहां से निकल के और जब oxygen remove होती है तो उसे हम बोलते हैं प्यारे बच्चो reduction, क्या बोलते हैं reduction बोलते हैं, सही बात है दूसरी चीज फिर ये निकल के गई कहां तो फिर ये निकल के बच्चो ये जो hydrogen था तो फिर ये निकल के क्या हो गया hydrogen के साथ अपने मिल गई अब hydrogen के साथ क्या हो रहा है hydrogen के साथ क्या हो रही है oxygen add हो रही है oxygen का जुड़ना तो बच्चो जब oxygen जुड़ना क्या कहलाता है oxidation तो इसका मतलब ये वाली जो reaction है इसको हम बोलते हैं oxidation reaction और ये वाली जो reaction है इसको हम बोलते हैं reduction reaction समझ में आया मतलब इस एक reaction के अंदर दोनों ही काम हो रहे हैं एक का oxidation हो रहा है तो दूसरे का क्या हो रहा है reduction हो रहा है और बच्चो ऐसी reaction जिसमें oxidation ऐसी reaction बच्चो जिसमें oxidation plus reduction दोनों होता हो ऐसी reaction को हम बोलते हैं redox reaction क्या बोलते हैं प्यारे बच्चो जिसे red ox reaction हम बोलते हैं कौन सी reaction होती है sir red ox reaction ऐसी reaction बच्चो जिसके अंदर oxidation and reduction दोनों एक साथ हो रहे हो ऐसी reaction को हम बोलते है red ox reaction क्या बोलते है red ox reaction यानि red ox किस से बना red red मतलब reduction ठीक है और ox ox लिया आपने को oxidation से तो red plus ox red का बना reduction और ox का बना बच्चो oxidation तो ऐसी reaction को हम बोलते है red ox reaction क्या बोलते हैं प्यारे बच्चो red ox reaction बोलते हैं और भी red ox reaction है अपने पास ये देखो यहाँ भी red ox reaction हो रही है कैसे हो रहा है बच्चो देखो शापास ये देखो ये zinc oxide था क्या था इधर इधर यह जिंक ओक्साइड था अब जिंक ओक्साइड ने जब कोपर कार्बन के साथ सो रही कार्बन के साथ रियक्शन किया इसके साथ रियक्शन किया जिंक ओक्साइड ने बच्चो जब कार्बन के साथ रियक्शन किया तो क्या हुआ हुआ क्या सर यह जो oxygen था ना यह zinc oxide को छोड़ के चला गया तो यहाँ पर क्या बचेगा बच्चो यहाँ पर सिरफ और सिरफ zinc बचेगा मतलब इस zinc oxide में से क्या हो रहा है oxygen remove हो रहा है यहाँ से क्या हो रहा है oxygen gas जो होती है वो remove हो रही है और जब oxygen remove हो रही है तो बैच्चो क्या हो रहा है reduction हो रहा है तो यानि के इसका ZNO का क्या हो रहा है reduction हो रहा है अब इसका reduction हो रहा है अब इसका reduction हो रहा है सर दूसरा यह जो oxygen gas इसको छोड़के गई है यह मिली किसके साथ है तो यह मिली है सर आगे जा के carbon के साथ किसके साथ मि गैस जाके मिल गई समझ में आगी बात कि Oxidation क्यों हो रहा है इसका, वाइ क्यों किसमे Oxygen मिल रहा है और बताओ गुरुजी, और देख लो बच्चा ये क्या है, Magneze Oxide है ये HCl के साथ reaction करती है तो होगा क्या, अब यहां से Oxygen Remove हो गई, किसके साथ चले गई, Hydrogen के साथ चले गई, किसके साथ चले गई बच्चो Hydrogen के साथ चले गई, है ना Hydrogen के साथ चले गई, तो अब यहां से Oxygen Remove हो रही है तो निकल रही है Oxygen Sorry, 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 sorry यहां से Oxygen क्या हो रही है, निकल रही है यहां से देखो, यहां से oxygen क्या हो रही है, निकल रही है, इसमें oxygen नहीं है, तो oxygen निकल गई, मतलब reduction, अब इसमें क्या है, hydrogen के साथ, hydrogen के साथ oxygen end हो रही है, तो यह क्या है बच्चो, oxidation, क्या है यह, oxidation, तो समझ में आई बात, क्या होता है, तो ऐसी reaction को हम बोलते हैं, प्यारे reaction, क्या बोलते हैं, redox reaction, तो ये तो था हमारा type part था, ठीक है, इसके अंदर corrosion और rancidity आता है, corrosion का मतलब होता है बच्चो जंग लगना, जंग लगने का मतलब ये होता है बच्चो, ये oxidation के ही example होते हैं, corrosion का मतलब होता है, जब आप कोई लोहे की या कोई भी ऐसी धातू की चीज को आप बाहर नमी में छोड़ देते हैं, तो उसको क्या लग जाता है, जंग लग जाता है, यानि वो oxygen के साथ reaction कर देती है, और oxygen उनके साथ जुड जाती है, तो वो oxygen क्या हो जाता है, उनका oxidation हो जाता है, जिससे वो तो प्यारे बच्चों ये था हमारा chemical reaction and equation का complete chapter, I hope कि आपको समझ में आया होगा, अगर आपको समझ में आया है प्यारे बच्चों, तो आप चैनल 7G Science अपना चैनल है, इस चैनल को subscribe जरूर करें, ठीक है, और बच्चों हमारा Instagram पर मंदीप गोदारा ओफिशिल ये जो लिखोगे, आपको ये फोटो मिलेगा, ये नाम मिलेगा मंदीप गोदारा, तो वहाँ पर जाकर आपको follow कर लेना है, कोई भी doubt हो, तो आप मुझे Instagram पर जाकर करके भेज सकते हैं, आपकी हर समश्या का समाधान होगा, तो आज के साथ, इसी खबसूरत सी साम के साथ, आप से विदा लेता हूँ, मिलता हूँ अगली क्लास में, एक नए सोट वीडियो के साथ, पूरा वन सोट वीडियो के साथ, जिसमें आपको complete chapter ही मिलेगा, उमीद करता हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी, लाइक कीजेगा, अगर पहली बार चैनल पर आएं तो सब्सक्राइब भी कीजेगा, जै हिंद, जै भारत